नमस्कार दोस्तों आप सभी को स्वागत है हमारी यूटुब चैनल सुनी टेक अने जूकसर में दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करें वाले हैं एक्जाम सेंटर में आप कौन-कौन से डोकुमेंट्स लेके जाएंगे या फिर आप कौन-कौन से डोकुमेंट्स नहीं ल देखना है ताकि इस वीडियो में बताएगा पूरी पूरी जानकारी आपको मिल पाएं दोस्तों चलिए वीडियो के और चलते हैं दोस्तों आपको इस परकार से इंटरफेस होगा इंटरफेस होने कबाद दोस्तों आपको नीचे के और जाना है और यहां पर आप देख सक को आप यहां से अगर हिंदी पर्वं में देखने चाते हैं तो यह देख सकते हैं यहां आप देख सकते हैं अभयात्री के लिए समान्य निर्देश दोस्तों यहां पर तीन नमर वाले पॉइंट में जैसे के दिया हुआ है कि अभयात्री परिच्छा के रिपोर्टिंग समय पर सिदे निमलिखित अपने साथ लाएं तो जो जो आपको लेके जाना है यहां पर आपको तीन नमर वाले पॉइंट में मिल जाएगा तो चलिए देखते हैं सबसे पहले आपको क्या लेना है कि यहां पर दिया हुआ है परबेश परमान पत्र यानि एड्मिन कार्ड लेके जाना है तिसरा हो गया आपके जो है एसपस्ट फोटो वाला मुल रूप से कम से कम एक फोटो यूप्त वेद псих परमान पत्र यानि दोस्तों जैसे की आपके आधर कार्ड हो गया आपके डॉयविन कार्ड हो तो दोस्तों इस प्रकार से कोई भी आपके डोकुमेंस एक डोकुमेंस लेके जाना है जो की ओरिजिनल होना चाहिए और आपके फोटो भी साप साप दिखना चाहिए उसमें उसके बाद दोस्तों इसमें जैसे कि आप देख सकते हैं घह नमर में आपके दिये हुए हैं यदि फोटो पैचान पत्र में पूर्ण जन्मतिती अंकित नहीं है तो उमीदबार को अपनी जन्मतिती को सच्य के रूप में अतिरिक्त मुल दस्तवेच लगाना लाना होगा जि पर मैं बता दू कि जैसे कि आप आधारकार्ण में बहुत सरे कैंडिडेट का ऐसा भी होता है कि अपने date of birth जो है जैसे कि मान लीजए आपके दो जन्मारी 1995 आपका डेट बर्त है और उन्मे से आपके जो आधर कारड में लिखा हुआ है उसमें लिखा हुआ है उनिस फजा पर चानब यर दिए हुआ है जबकि आपके परवेश परवन पत्र यानि admit card में जो है admit card में आपके full date of birth है तो इस condition में दोस्तों आप आधर कार्ट ना लाएं उसमें आपको problem होगा आपको in होने नहीं देगा दोस्तों इसमें क्या होता है कि आपके आधर कार्ट में देखना है आप जो भी documents ला रहे हैं आपके admit card और आपके documents में जो की original documents में आपके father's name आपके names और date of birth में किसी भी तरह के truth यानि किसी भी परकार के explain में गलती नहीं होनी चाहिए एक दम same to same match होना चाहिए तो दोस्तों यह तो आपको पता चल गया कि आपको कौन सा documents लाना है कौन सा documents नहीं लाना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर जैसे कि COVID-19 के लिए बताया गया कि face mask तो face mask आपको लेके आना ही है उसके बाद जैसे कि दोस्तों निर्देश के अनुसर जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर hand sanitizer का एक पारदरसी बोटल आपको लेके जा दीए उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जर नंबर जो है यहाँ पर देख सकते हैं परवेस परमान पत्र के साथ दिया गया है COVID-19 के घोसना परमान पत्र के प्रिंट आउट आपको लेके जाना है तो दोस्तों यहाँ आपके मन में सवाल होगा कि कौन सा भोसना पत्र मुझे पर देख सकते हैं आपको हिंदी इंग्लीज फरमेट में यहिग फादूँगा और अगर दोस्तों इस फारम को आपको भरने नहीं आ रहा है आपको समझ में नहीं था और होगा निख सकते हैं इसके बारे में वीडियो बना दूँगा दोस्तों मैं बता दू कि ये जो घोशना पत्र है घोशना पत्र COVID-19 की हर एक रीजन में डाउनलोड नहीं हो रही है जिन जिन रीजनों का एडमिट कार्ड के साथ घोशना पत्र यानि COVID-19 फॉर्म आपके डाउनलोड हो रही है उन्हीं को अपने एक्जाम सेंटर घोशना पत्र को लेके जाना है और जिन रीजन का एडमिट कार्ड के साथ घोशना पत्र यानि COVID-19 के फॉर्म डाउनलोड नहीं हो रही है उनको ले जाने का जोरत नहीं है वो केबल अपने एडमिट कार्ड और अपने डोकॉमेंस लेके एक्जाम सेंटर जाएं तो दोस्तों चली कहके लेके नहीं जाना मैं बता दूँ यह सब आपके allout नहीं है उन सेंटरों पर तो दोस्तों किसी भी परकार के metal आप लेके ना जाए दोस्तों उमीद करते हैं आप सभी को समझ में आ गया होगा कि आपको क्या क्या लेके जाना है और क्या क्या लेके नहीं जाना है